Hello everyone, welcome to Commerce IQ और मैं हूं Dr. Meenu Chaudhary and this is our ninth video in the series of accounts of holding company. इस वीडियो में हम more than one subsidiary company और जो Chain holding है उसके एडजस्टमेंट के रिगार्डिंग बात करेंगे। उसके एडजस्टमेंट देखेंगे किस तरह से करने हैं। More than one subsidiary company जितना सिंपल है उतना ही कॉम्प्लिकेटेड हमारी Chain holding है, लेकिन दोनों के ही लिए हमें जो सिंपल होल्डिंग के जितने भी एडजस्टमेंट है वो सारे एडजस्टमेंट आने चाहिए। तो पहले आप प्लेलिस्ट में जाके, अगर जिन जिन लोगों ने नहीं देखी हैं तो पहले प्लेलिस्ट में जाके पूरी की पूरी आठ वीडियोस जो हैं उसमें सिंपल होल्डिंग है तो वो आप देख लीजिए। उसके बाद आप इस वीडियो को देखेंगे तो ये अच्छे से समझ में आएगी। चैनल सब्सक्राइब करें नई अपडेट्स के लिए और पेन और रजिस्टर के साथ तैयार रहें, क्योंकि इस जो वीडियो है इसमें मैंने जो कंटेंट लिया है बहुत ही सिलेक्टेड कंटेंट लिया है और स्टेप बाय स्टेप उस कंटेंट को देने की कोशिश की है, इजी बनाने की कोशिश की है ताकि Chain holding हमें थोड़ा अच्छे से समझ में आए। क्लियर? चलिए फिर शुरू करते हैं हम अपनी मोर देन वन सब्सिडी। देखो, more than one subsidiary company simple है, जब कोई भी Holding Company एक या एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा कंपनीज में कंट्रोलिंग इंटरेस्ट रखती है तो वो हमारी क्या हो गई, more than one subsidiary company होगी। जैसे ए हमारी है और ए का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट बी में भी है और ए का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट सी में भी है, ए का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट डी में भी हो सकता है। तो मोर देन वन में दो भी हो सकती हैं, तीन भी हो सकती हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं। अब इसमें क्या है, सिंपल है, कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंट ट्रीटमेंट नहीं है, खाली कंसोलिडेशन में हमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले जितने भी capital profit, revenue profit, reserve हैं, जैसे हम सिंपल में निकालते आ रहे थे, सिंपल होल्डिंग का एडजस्टमेंट करते आ रहे थे, वैसे ही करना है। स्टार्ट कैसे करना है, हमें दो से स्टार्ट करना है। पहले ए और बी की रिलेशनशिप निकालेंगे, ए और बी को कंसोलिडेट करेंगे, ए और सी को कंसोलिडेट करेंगे, ए और डी को कंसोलिडेट करेंगे और उसके बाद जो बैलेंस शीट बनाएंगे उसमें जो भी हमारे तीनों के माइनॉरिटी इंटरेस्ट, तीनों से जो हमारा निकल के आया कैपिटल रिजर्व, वो सारी चीज़ें इसमें डाल लेंगे। Inter company indebtedness, mutual indebtedness, revaluation of assets and liabilities, वो सारे के सारे ट्रीटमेंट एग्जैक्टली सेम होंगे जैसे कि हमारा सिंपल सब्सिडी में होते आए हैं। तो मोर देन वन सब्सिडी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एक दो क्वेश्चन करेंगे तो आराम से आ जाएगी। मुश्किल आती है हमारी Chain holding में, ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ये। जब एक कंपनी एक से ज़्यादा कंपनी में कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होती है और जिसमें उन, उस होल्डिंग का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है वो फर्दर किसी और कंपनी में अपना कंट्रोलिंग इंटरेस्ट रखती है, तो ये क्या होती है हमारी the case of sub subsidiary और इसको कहते हैं हम Chain holding. ये कैसे हो सकती है, जैसे फर्स्ट एग्जांपल अगर हम लें, ए है, ए का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है बी में, सेवेंटी परसेंट शेयर इसने बी में एक्वायर किए हैं, फर्दर बी ने सिक्सटी परसेंट शेयर एक्वायर किए हैं सी में। अब क्या है, बी ए की सब्सिडरी है और सी क्या है, सब सब्सिडरी।
ठीक है, तो अल्टीमेटली सी, बी अगर सब्सिडी है ए की तो बी का, बी की सब्सिडी है सी, तो सी अल्टीमेटली क्या है, ए की सब सब्सिडी है। तो एक तो हमारा जो पैटर्न है वो ये हो सकता है। दूसरा पैटर्न हमारा क्या हो सकता है, ए ने कंट्रोलिंग इंटरेस्ट लिया है बी में, सपोज सिक्सटी परसेंट शेयर बी में एक्वायर करे हैं। फिर आती है एक और कंपनी हमारी सी, बी के ट्वेंटी परसेंट शेयर जो हैं वो सी में हैं। ठीक है, अब यहाँ क्या हो रहा है, एक नई कंडीशन है, बी ने भी फोर्टी परसेंट शेयर सी में लिए हुए हैं। तो यहाँ देखो बी क्या है, सब्सिडी है ए की, और फोर्टी परसेंट ये प्लस ट्वेंटी परसेंट ये, तो अल्टीमेटली ए की होल्डिंग को हम क्या कह सकते हैं, ए ने सी में सिक्सटी परसेंट होल्ड कर रखा है। तो दूसरा पैटर्न हमारा ये आता है जब कुछ कुछ शेयर दोनों ने एक्वायर करके थर्ड कंपनी में हमारा मोर देन फिफ्टी वन परसेंट आ जाता है, तो ये भी हमारी क्या हो जाती है, सब सब्सिडी बन जाती है। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो ये दो तरह के पैटर्न हमारे बन सकते हैं Chain holding में। चलिए accounts aspects of chain holding. अब एक बात का ध्यान रखेंगे हम, जैसे हमने तीन कंपनी ली है, फिलहाल हम ये पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। ए इसको हम होल्डिंग कह रहे हैं, बी को हम सब्सिडरी कह रहे हैं और इसको हम सब सब्सिडरी कह रहे हैं। ठीक है, सबसे पहला जो पॉइंट है, हम सबसे पहले जब कंसोलिडेशन स्टार्ट करेंगे तो उस सब सब्सिडी से करेंगे जिसका किसी भी कंपनी में कंट्रोलिंग इंटरेस्ट नहीं है इन द ग्रुप. ये तीनों कंपनी का क्या हो गया, एक ग्रुप हो गया, these are the group of companies जिनका आपस में कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है, they are attached, they have relationship one another. तो यहाँ से स्टार्ट क्या करें, देखो ए का बी में भी है और बी का सी में भी है। जब तक बी के हम प्रॉफिट्स को नहीं निकाल पाएंगे तब तक हम ए और बी की रिलेशनशिप या कंसोलिडेट नहीं कर सकते। तो हमें सबसे पहले स्टार्ट क्या करना पड़ेगा, सी से करना पड़ेगा, क्योंकि सी का किसी में भी कंट्रोलिंग इंटरेस्ट नहीं है। तो start with the company, consolidation start करें उस कंपनी से जिस कंपनी का किसी में भी कंट्रोलिंग इंटरेस्ट ना हो। सेकेंड पॉइंट क्या आता है ध्यान रखने वाला यह है कि share of acquiring company in the pre acquisition profit. अभी हम बात करते हैं बी की, बी अगर इसमें एक्वायर कर रही है तो इसका जो भी कैपिटल प्रॉफिट बी को मिलेगा, क्लियर, बी को जो कैपिटल प्रॉफिट मिलेगा सी का, वो कैपिटल प्रॉफिट जाएगा हमारा कॉस्ट ऑफ शेयर में या इन्वेस्टमेंट अकाउंट में, वो इसके कैपिटल प्रॉफिट के साथ जुड़ के डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। क्लियर? तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, जब हम एक numerical करेंगे, एग्जांपल देखेंगे तो ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो अगर पुराने सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हैं तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी, हाँ थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होगा, लेकिन अगर इन्हीं स्टेप्स को लेके आप चलोगे तो वो भी इतना ज़्यादा नहीं होगा और एक दो क्वेश्चंस करने के बाद बहुत आराम से चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी।
अब हम स्टेप देखते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, अभी हम देखो बात कर रहे हैं सी के कंसोलिडेशन की, बी और सी की, तो दो स्टेप हो गए, एक दो स्टेप में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एक तो बी और सी की और फिर दूसरा ए और बी के लिए। तो पहले सी का कंसोलिडेशन जब हम करेंगे तो सी के प्रॉफिट को हम कंसोलिडेट एसरटेन करेंगे, जैसे हम जर्नल करते हैं तो सी के प्री एक्विजिशन या पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट निकालेंगे। क्लियर? प्रॉफिट देखें हमने कि एक्विजिशन के टाइम पे कितने प्री के थे और कितने पोस्ट थे, उनको डिवाइड कर लिया। Ascertain the share of subsidiary and minority, C के प्रॉफिट को प्री और पोस्ट में कर लिया हमने। अब प्री में भी क्या करा, माइनॉरिटी और होल्डिंग में डिवाइड कर दिया। ऐसे ही पोस्ट को माइनॉरिटी और होल्डिंग में डिवाइड कर दिया। अब जब हम ये कैपिटल प्रॉफिट की जो बात कर रहे हैं ना, वो कौन से कैपिटल प्रॉफिट है, ये वाले जो कैपिटल प्रॉफिट है, तो ये वाले कैपिटल प्रॉफिट कहाँ जाएंगे, इनके कॉस्ट ऑफ शेयर में जाएंगे बी के लिए। फोर्थ स्टेप आता है subsidiary share in the pre acquisition profit of sub subsidiary will be credited to the investment account. अभी हम कह चुके हैं ये कहाँ जाएंगे, इन्वेस्टमेंट अकाउंट में जाएंगे। And the share in the revenue profit, ये जो रेवेन्यू प्रॉफिट होगा होल्डिंग का, ये कहाँ जाएगा, डिराइव्ड प्रॉफिट में या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इस प्रॉफिट को हम क्या कहेंगे, डिराइव्ड प्रॉफिट, क्योंकि जब हम बी का निकालेंगे तो बी के दो प्रॉफिट होंगे, एक तो इसका अपना प्रॉफिट होगा, एक वो प्रॉफिट होगा जो कि इसको सी से मिला है, तो उसको भी हमें ट्रीट करना है। तो <clears throat> इस प्रॉफिट को हम क्या कह देंगे, डिराइव्ड प्रॉफिट। क्लियर हुआ यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट चलते हैं अकाउंटिंग एस्पेक्ट। अब हम बात करेंगे होल्डिंग, यानी कि ए, बी और सी, इसको कंसोलिडेट कर लिया हमने इसके प्रॉफिट को। अब बात करते हैं बी की, ठीक है। तो जब हम बी के प्रॉफिट को करेंगे तो अब इसमें क्या देखेंगे, सबसे पहले स्टेप में ascertain the profit of the subsidiary, इस सब्सिडी के प्रॉफिट को असर्टेन करेंगे सिंपल वे में प्रॉफिट्स। अब ये प्रॉफिट दो पार्ट में गए, प्री और पोस्ट में गए, ठीक है। अब यहाँ भी हमें क्या चाहिए, इसके प्रॉफिट जो होंगे ये इसी के प्रॉफिट में पहले प्री पोस्ट में डिवाइड करने के बाद जो ड्राइड प्रॉफिट आएगा उसको ट्रीटमेंट कैसे करना, वो प्री में डालना है कि पोस्ट में डालना है, उसके लिए हमारे पास एक और पॉसिबिलिटी है, अभी डिस्कस करेंगे। तो divide the own profit into pre and post, और वो किस बेसिस पे डिवाइड करेंगे, पहले तो इसके अपने प्रॉफिट को प्री एंड पोस्ट में कर लिया हमने। नाउ ड्राइड प्रॉफिट के प्री और पोस्ट में डिवाइड करने के लिए हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहली पॉसिबिलिटी क्या है, इसके जो अपने शेयर थे they were acquired before it acquired the sub subsidiary. Simple सी बात है, जब ये होल्ड, इसके होल्डिंग बनने से पहले ये सब्सिडरी बन गई, ऐसे याद रख सकते हैं हम इसको, यानी कि होल्डिंग ने इसके शेयर एक्वायर करे, उसके बाद में इसने क्या करा है, दूसरी कंपनी में शेयर एक्वायर करे। तो सिंपल लैंग्वेज में हम इसको क्या करें, कहेंगे कि ये होल्डिंग बनने से पहले सब्सिडरी बन गई थी, ठीक है। तो उस केस में जितने भी हमारे डिराइव्ड प्रॉफिट होंगे वो सारे कहाँ जाएंगे, रेवेन्यू प्रॉफिट में जाएंगे, क्योंकि सारे पोस्ट एक्विजिशन के प्रॉफिट होंगे, क्योंकि पहले क्या हो गया, होल्ड हो गया, तो एक्विजिशन के बाद के हैं सारे। अब दूसरी पॉसिबिलिटी पे आते हैं हम। इसके जो ओन शेयर थे they were acquired by the holding after it acquired the shares in the subsidiary company. फिर वहीं हम वही कॉन्सेप्ट लेते हैं, ये सब्सिडी बनने से पहले होल्डिंग बन गई थी, पहले में क्या था, होल्डिंग बनने से पहले सब्सिडी बन गई, और यहाँ क्या है, सब्सिडी बनने से पहले होल्डिंग बन गई, यानी कि इसने पहले एक्वायर करे थे और इसके शेयर बाद में एक्वायर करे थे होल्डिंग ने। इस केस में प्रॉब्लम आएगी, इस केस में जो प्रॉफिट्स होंगे, क्योंकि अब डेट हो गई ना अलग, प्री एंड पोस्ट में हो गए, तो अब इसके प्रॉफिट्स को प्री और पोस्ट में डिवाइड करेंगे, कौन से वाले, जो हमारे डिराइव्ड प्रॉफिट थे, यानी कि सी से जो इसको प्रॉफिट मिले थे उसको इन बेसिस पे, सी के प्रॉफिट को इन बेसिस पे हम प्री और पोस्ट में डिवाइड करेंगे और फिर इसको हम यहाँ प्री एंड पोस्ट में डाल देंगे इनके साथ। क्लियर? नेक्स्ट, अब एक इलस्ट्रेशन देख लेते हैं, उसके बेसिस पे हम इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे। देखो, शेयर कैपिटल गिवन है, तीन है हमारी, एक्स, वाई और जेड। शेयर कैपिटल गिवन है ten, five, two, reserve and surplus given है, profit and loss account given है, creditors, fix asset investment, share in Y limited, ये सिक्स लाख हैं वाई के और ये टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, इन्होंने एक्वायर करें जेड में। एक्स लिमिटेड होल्डिंग थी ये, purchase ninety percent share in Y when latest credit balance was one lakh and reserve was sixty thousand. Acquisition के टाइम पे इनके वन लाख के तो प्रॉफिट्स थे और सिक्सटी थाउजेंड के रिजर्व थे। नेक्स्ट पे आइए, वाई लिमिटेड ने परचेज किया एट्टी थाउजेंड इन जेड, जब जेड के जो रिजर्व थे वो फोर्टी थाउजेंड थे एक्विजिशन के टाइम पे और उसके प्रॉफिट में सिक्सटी थाउजेंड थे at the time of acquisition. तो ये सारे कहाँ जाएंगे हमारे, प्री एक्विजिशन हो गए, कैपिटल प्रॉफिट में जाएंगे। डेट एक्विजिशन की नहीं दी है तो हम क्या मान के चलेंगे, thirty first March two thousand fifteen है, तो यानी कि स्टार्टिंग कब थी, first April two thousand fifteen, fourteen, तो एक्वायर कब हुए हैं, फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड फोर्टीन को ही एक्वायर हो गए स्टार्टिंग डेट में। थर्ड है included in the current assets of Y limited stock value sixty thousand which was invoiced by X limited at the price which was twenty percent above cost. तो कॉस्ट पे ट्वेंटी परसेंट पे प्रॉफिट पे इन्होंने दिया था, किसका था, वाई, वाई के स्टॉक में है और किसको दिए गए थे, एक्स को दिए गए थे। तो अब एक्स के रेवेन्यू प्रॉफिट में से हम लेस करेंगे और वाई के स्टॉक में से लेस करेंगे। क्लियर?
देखिए रिजर्व ऑन एक्विजिशन स्टार्ट कहाँ से करा, हमने कहा था स्टार्ट वहाँ से करना है जिसके पास कोई होल्डिंग ना हो, तो जेड के पास कोई होल्डिंग नहीं है कहीं भी, तो हमने जेड से स्टार्ट किया। रिजर्व ऑन एक्विजिशन फोर्टी थाउजेंड तो इसका क्या था, रिजर्व थे, और profit and loss account sixty thousand इसके पास प्रॉफिट था। अब बैलेंस शीट में प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, टू फोर्टी, यानी कि फोर्टी पहले से ही थे, तो इंक्रीज कितना हुआ है हमारा रेवेन्यू रिजर्व में, टू लाख का रिजर्व हुआ है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बैलेंस कितना है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो सिक्सटी थाउजेंड हमारा पहला है और तो बचा हुआ करंट ईयर का कितना हुआ, सिक्सटी थाउजेंड हुआ। टोटल हमारा वन लाख तो ये capital profit, two lakh revenue reserve और रेवेन्यू प्रॉफिट हो गया हमारा सिक्सटी थाउजेंड। तो यहाँ तो इसको डिवाइड कर देंगे हम माइनॉरिटी में और वाई को दे देंगे होल्डिंग में। क्लियर है, यहाँ सिंपल वही जैसे हम करते आ रहे थे तीनों का। अब यहाँ से आगे चलो, हमने इसके प्रॉफिट को एसरटेन कर लिया। अब आते हैं हम analysis of profit of Y. Reserve on acquisition sixty thousand given है डेट पे, और प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, वन लाख दिया हुआ है, तो टोटल वन सिक्सटी हो गए, one lakh sixty thousand. Balance sheet में गिवन है थ्री लाख का, यानी कि सिक्सटी थाउजेंड ऑलरेडी थे और थ्री लाख करंट ईयर में हो गए हैं, तो लेस करेंगे सिक्सटी थाउजेंड, तो करंट ईयर के कितने हो गए हमारे टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ऐसे ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आया हमारा ट्वेंटी थाउजेंड। अब यहाँ देखो इसके प्रॉफिट में हमने क्या किया है, अब यहाँ प्री एंड पोस्ट का हमें कुछ नहीं करना, तो थोड़ा सा ईजी हो गई कैलकुलेशन। यहाँ हमें एक ही डेट है तो उसी डेट पे दोनों ने एक्वायर करे हैं, तो उसके भी पोस्ट हो गए। तो अब इस कैपिटल प्रॉफिट का भी हमने कुछ नहीं करा है, खाली ये जो हमारा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड था और फोर्टी एट थाउजेंड था जो इसको मिला है वाई को, ये क्या करा है हमने वाई के प्रॉफिट में ऐड कर दिया है। ये देखो शेयर इन जेड वन सिक्सटी और फोर्टी एट थाउजेंड, तो हमने क्या कर लिया है उसके प्रॉफिट्स को, सी के प्रॉफिट्स को वाई के प्रॉफिट्स में इंक्लूड कर लिया है, तो उसके रेवेन्यू प्रॉफिट को एडजस्ट कर लिया हमने। अब हमारे कैपिटल प्रॉफिट ही बचे हैं। चलिए अब इसके जितने भी शेयर्स आ गए, हमने क्या करा इसको माइनॉरिटी में और होल्डिंग में डिवाइड कर दिया। यहाँ तक क्लियर हो जाना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि सिंपल अभी तक हम ज़्यादा हमने कुछ नहीं किया इसमें। अब आते हैं थर्ड पॉइंट, ये हम कंसोलिडेशन कर रहे हैं किसका, एक्स का, गुडविल या कैपिटल रिजर्व निकालने के लिए। अब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वाई में कितने शेयर थे, सिक्स लाख, जेड में कितने शेयर थे, two lakh twenty thousand, total कितने हुआ, कितने में एक्वायर करा, एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड में। Paid up value of equity Y की थी four lakh forty thousand, paid up Z में थी वन सिक्सटी। अब ये देखो ये हमारे share in the capital profit of Y limited eighty thousand, ये वाले जो एट्टी थाउजेंड थे, तो ये दो पॉइंट हमने कहा था स्टार्ट विद कंपनी जिसमें कोई कंट्रोलिंग इंटरेस्ट उसका है नहीं किसी में। दूसरा जो उसके कैपिटल प्रॉफिट्स हैं वो कहाँ जाएंगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल में जाएंगे, यानी कि इन्वेस्टमेंट अकाउंट में जाएंगे, ये हमने डाल दिया।
इनको टोटल कर लिया, हमारे आ गए कैपिटल रिजर्व। माइनॉरिटी निकाल लेंगे, शेयर कैपिटल वाई की कितनी बचती है, जेड की माइनॉरिटी, इनका कैपिटल प्रॉफिट में हिस्सा, इनका कैपिटल प्रॉफिट में हिस्सा, रेवेन्यू रिजर्व में इनका शेयर और रेवेन्यू प्रॉफिट्स में इनका शेयर। तो ये हमने माइनॉरिटी निकाल लिया। माइनॉरिटी सिंपल वे में निकाला, कोई ज़्यादा कुछ नहीं किया हमने, माइनॉरिटी में कुछ नहीं करना। अब आते हैं हम कंसोलिडेशन ऑफ रिजर्व में। एक्स लिमिटेड के रिजर्व हैं थ्री लाख और यहाँ वाई का शेयर लेना है। अब जेड के शेयर की कोई बात ही नहीं है क्योंकि जेड का जितना भी प्रॉफिट था हमने उसको क्या कर लिया है, कंसोलिडेट कर लिया है। उसके रेवेन्यू प्रॉफिट को, रेवेन्यू रिजर्व को तो यहाँ कर लिया हमने और उसके कैपिटल प्रॉफिट को कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में कर लिया। तो वाई जेड खत्म हो गया। अब यहाँ हमें क्या करना है, वाई के रेवेन्यू रिजर्व लेने थ्री सिक्सटी, टोटल हो गया हमारे सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब कंसोलिडेटेड प्रॉफिट एक्स लिमिटेड का, अब देखो क्या था हमारा, एक्स लिमिटेड को इनवॉइस किए गए थे गुड्स जो कि अनरियलाइज प्रॉफिट है सिक्सटी थाउजेंड के, तो सिक्सटी थाउजेंड पे क्या था, कॉस्ट पे ट्वेंटी परसेंट था, तो twenty upon one twenty, ten thousand हमने रेवेन्यू प्रॉफिट में से लेस कर दी। ये सिंपल ट्रीटमेंट है जो हमारी पुरानी वीडियोस में हमने बताया है कि अनरियलाइज प्रॉफिट को होल्डिंग के रेवेन्यू प्रॉफिट में से माइनस करते हैं और जिस कंपनी के का स्टॉक होता है उसके स्टॉक में से माइनस करते हैं। शेयर ऑफ वाई कितना था कंसोलिडेटेड प्रॉफिट में निकाला हमने two lakh twenty three thousand, ये और ये हमने यहाँ इंक्लूड कर लिया। क्लियर। अब आते हैं कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट पे। शेयर फंड गिवन है हमें, निकाल लिख दिया। रिजर्व निकाल लिया हमने six lakh sixty thousand, capital reserve fourteen thousand calculate कर चुके हैं, ये भी कैलकुलेट कर चुके हैं। माइनॉरिटी, दोनों की माइनॉरिटी ले ली हमने, ये माइनॉरिटी लिख ली। करंट लाइबिलिटीज़, तीनों की करंट लाइबिलिटीज़ ऐड कर दी, कंसोलिडेट कर दिया। अब फिक्स एसेट्स हमने थर्टीन लाख ये कंसोलिडेट कर लिए। अब यहाँ देखो वाई का हमने क्या ट्रीटमेंट किया है टेन थाउजेंड का, तो वाई का जो स्टॉक था उसमें टेन थाउजेंड इंक्लूडेड था, तो उसको हमने यहाँ माइनस कर दिया करंट एसेट्स में से और इसको कंसोलिडेट कर लिया। ठीक। अब देखो दोबारा से एक बार देखो, और सबसे बड़ी बात है अपनी बुक एक बार सामने रख के देखो, एग्जाम्पल के साथ पढ़ो, इसे समझ में आ जाएगा। अब इसका एक और पॉइंट हमारा बचता है जिसमें अगर जो डेट है वो डिफरेंस है तो डिराइव्ड प्रॉफिट जो है हमारा उसको भी हमें दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। क्लियर। अगर आप चाहेंगे तो हम एक क्वेश्चन उसका भी डाल देंगे इसमें सॉल्व करके या उसको समझा के एक्सप्लेनेशन के साथ। अगर कोई क्वेरीज हैं आपकी, कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे इसी में, ठीक है। और आगे इसके बाद हमारी एक नई प्लेलिस्ट आएगी अमलगमेशन की, तो अमलगमेशन, एब्जॉर्प्शन और एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, तो वो यूनिट अब हम स्टार्ट करेंगे इसमें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो भी, उसमें भी हमें बेसिक्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए तभी हम कर पाएंगे, वो भी बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट्स को कंफ्यूजिंग लगती है, ठीक है। तो जिन लोगों ने नई चैनल सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ नई वीडियो के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सारी वीडियोस को अवेल करें। और स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो अभी आपके पास टाइम भी है, तो स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो एग्ज़ाम तक बहुत अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
और नोट्स ज़रूर बनाएं। चलिए, thank you, have a nice day, all the best, will see you in the next.